वहीं हिमाचल विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। वहीं नालागढ़ विधानसभा क्षेत्र में बहुजन समाज पार्टी ने भी अपना प्रत्याशी उतार दिया है। आपको बता दें कि पारस बैंस ने बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी बन नालागढ़ एसडीएम कार्यालय में नामांकन भरा। वहीं ANB NEWS से पारस ने खास बातचीत भी की है।
नमस्कार, ANB NEWS में आपका स्वागत है। मैं श्वेता भारद्वाज इस समय आपको नालागढ़ से अपडेट देने जा रही हूँ। आज जो है नामांकन नालागढ़ में जो है बीएसपी के जो प्रत्याशी है पारस बैंस, उन्होंने जो है यहाँ से नालागढ़ से अपनी उम्मीदवारी जताई है। और आपको बता देते हैं कि पारस बैंस के बारे में आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। पारस बैंस जो है वो एक पंजाबी सिंगर है और काफ़ी उनके गाने जो है पंजाबी में रिलीज़ हुए हैं। एक गाना उनका फौजियों के लिए जो है काफ़ी फेमस भी हुआ है। तो इस समय आपको हम बताते हैं कि इन्होंने जो है सिंगिंग को दरकिनार करके जो है राजनीति में अपना कदम रखा है और अभी इनसे हम बात करते हैं। नमस्कार पारस बैंस जी, आपका स्वागत है ANB NEWS में।
नमस्कार जी, Welcome जी।
आ, सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि सिंगिंग को छोड़कर आप राजनीति में आपने कदम रखा है, तो एक बहुत अलग जो है सिंगिंग और राजनीति बहुत अलग, वो तो जानना चाहेंगे कि क्यों?
देखो जी, मैं जो एक आम घर से उठा हुआ एक बच्चा व्यक्ति हूँ और मिट्टी से जुड़ा हुआ हूँ, और मेरा शुरू से ही जो हमारा समाज है, जो हमारे रिश्तेदार है, जो मेरे कॉलेज मेट है, स्कूल मेट है, उनके साथ मेरा शुरू से ही बड़ा ही अच्छा जो व्यवहार रहा है। और मुझे मौका मिलता है पूरी फील्ड में घूमने का, कहीं भी कोई खुशी का मौका होता है या गमी का मौका होता है तो मैं वहाँ पे अपने लोगों के बीच में जाता हूँ। और जब मैं उन लोगों के बीच में गया तो मैंने बड़ा एक असहज महसूस किया, क्योंकि यहाँ पे लोगों के साथ बड़ा दुर्व्यवहार हो रहा है। यहाँ पे सरकारों बड़ी एक घोषणा बड़ी करती है कि हर किसी के लिए यहाँ पे रोज़गार है, फैसिलिटीज़ है, सुविधा है, पर ओनली एक जुमला है जो मैंने देखा है। तो इन सभी को देखते हुए मैंने ये प्रण लिया है कि मैंने अपने लोगों के बगावत करनी है। जो हमारे गरीब समाज के लोग हैं, जो पिछड़े लोग हैं, है ना, जिन लोगों को कोई नहीं पूछता, जिनको एक पंच या प्रधान भी नहीं पूछता, उन लोगों को अगर मुझे आशीर्वाद मिलता है तो मैं पूछूंगा।
जी, आपसे ये जानना चाहेंगे नालागढ़ में आप किन मुद्दों को लेकर जो है लड़ने लड़ रहे हैं?
यहाँ पे मुद्दे असंख्य मुद्दे हैं जी। यहाँ पे यहाँ पे एक मुद्दा नहीं है। अगर बात यहाँ पे स्वास्थ्य की करें तो स्वास्थ्य का बहुत बुरा हाल है। अगर बात रोज़गार की करें, जो हमारे स्थानीय बच्चे हैं, जो हमारे स्थानीय युवा है, वो आजकल बिल्कुल फ्री है, है ना, बे, फ्री बेले घूम रहे हैं, कोई नहीं यहाँ पे पूछ रहा, इतना बुरा हाल है। जो बाहरी लोग हैं या जो अपने खासम खास है, जो हमारे यहाँ पे लोग चुन के आते हैं, जो उनके अपने करीबी लोग हैं, उनको ओनली बेनिफिट मिल रहे हैं। जो आम जनता है उसका बहुत बुरा हाल है जी।
जी, तो ये थे पारस बैंस बीएसपी पार्टी से।
और इन्होंने जो है अपनी सिंगिंग करियर को छोड़कर ये राजनीति में आए हैं लोगों की जो है सेवा करने। इनका कहना है कि अगर नालागढ़ की जनता इन्हें जो है चुनकर एमएलए बनाती है तो ये आपकी उम्मीदों पर जो है खरा उतरने का पूरा प्रयास करेंगे। जी धन्यवाद। ANB NEWS के लिए श्वेता भारद्वाज की रिपोर्ट नालागढ़ से।